Acharya jagendra Mishra चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एकादशी की कहानी। एक लड़का सूट बूट पहनकर अपने ससुराल पत्नी को लेने जा रहा था। रास्ते में एक गाय कीचड़ में फंसी हुई थी। वह लड़के से कहने लगी कि बेटा मैं कीचड़ में फंसी हूँ, मुझे हाथ देकर बाहर निकाल दो। वह कहने लगा कि नहीं, यदि मैं कीचड़ में हाथ डालूंगा तो मेरे कपड़े गंदे हो जाएंगे, मुझे तो अपनी पत्नी को लेने ससुराल जाना है। वह गाय क्रोधित होकर श्राप देती कि अच्छा तुम ससुराल जाओ, तुम वहाँ पे नहाओगे तो आधा गधा और खाना खाओगे तो पूरा गधा बनोगे। वह ससुराल पहुँचा। उसके साले कहते हैं कि जीजा जी आप नहा धोकर खाना खा लो। तब वह कहता है कि मैं नहीं नहाऊंगा। तब वह कहते हैं कि खाना तो खाओ। तब वह ना खाने से भी इनकार कर देता है। सब परेशान हो जाते हैं, जीजा जी ऐसा क्यों कह रहे हैं, ना तो नहा रहे हो ना ही खाना खा रहे हैं। तब उसकी पत्नी कहती है कि आप क्यों नहीं नहाते या खाते। तब वह लड़का गाय की बात पत्नी को बताता है और कहता है कि गाय ने मुझे श्राप दिया है कि नहाऊंगा तो आधा गधा और खाऊंगा तो पूरा गधा बन जाऊंगा। तब पत्नी कहती है कि कोई बात नहीं, आप नहा लीजिए और खुद खा ली कुछ खा लीजिए, मैं वचन देती हूँ कि मैं आपका साथ दूंगी। तब वह लड़का अपनी पत्नी की बात सुन नहाने के लिए तैयार हो जाता है और खाने बैठता है तो पूरा गधा बन जाता है। सब उसको गधा समझकर भगाने लगते हैं। तो पत्नी उनसे कहती है कि इन्हें मत मारो, ये मेरे पति है, इन्हें गाय का श्राप लग गया था इसलिए गधे बन गए हैं, आप मुझे इनके साथ ही विदा कीजिए। अब उसे उस गधे के साथ विदा कर देते हैं। वह गधे को लेकर एक झाड़ के नीचे डेरा डालती है। दिन भर मेहनत मजदूरी करती है और बारह आने गधे पर खर्च करती है, चार आने खुद पर खर्च करती है और बोझ गधे पर न डालकर खुद ढोती है। इस प्रकार वह रोज करती है। तो रानी महलों की खिड़की से रोज का नज़ारा देखती है कि ऐसा इसे कौन सा दुख है कि यह रोज ऐसा क्यों करती है। एक दिन दासी को भेजकर उसे अपनी महल में बुलाती है और पूछती है कि तुम ऐसा क्यों करती हो। वह कहती है कि तुम वचन भरो, तुम मेरी मदद करोगी तो मैं तुम्हें अपना दुख बताऊंगी। रानी वचन भरती है कि मैं वचन करती हूँ कि तब वह सारी बात बताती है और कहती है कि इस प्रकार मेरे पति श्राप की वजह से गधा बन गए। तब रानी पूछती है कि इसका उपाय क्या है। तब वह बताती कि यदि किसी ने चौबीस एकादशी करी होगी, वह संकल्प करके इस चौबीस एकादशी को दे दे तो मेरे पति पहले की तरह ठीक हो जाएंगे। तब वह राज्य में ऐलान किया जाता है कि चौबीस एकादशी जिसने भी की हो वह राज दरबार में आए। तब एक बुढ़िया को लाया जाता है। जैसे ही बुढ़िया संकल्प करके एकादशी देती हुई नहाती है और उसके नहाने का पानी उस गधे पर गिरता है, वैसे वैसे वह गधा लड़के के रूप में आने लगता है। बुढ़िया लालच करके एक एकादशी रख लेती है तो उस उसका एक कान गधे का रह जाता है।
सब कहते हैं कि यह क्या हुआ? तब बुढ़िया कहती है कि मैं भूखी प्यासी मरी, सो मेरे पास एक एकादशी तो रहने दो। तब सब कहते हैं कि नहीं, तुमने ये संकल्प किया है तो सारी एकादशी इस लड़के को दे दो, वरना यह पूरी तरह लड़का नहीं बन पाएगा। अब वह बुढ़िया सारी एकादशी उस लड़के को दे देती है और वह गधा पूरी तरह लड़का बन जाता है। राजा सारे राज्य में ऐलान की करते हैं कि जिनसे बन पड़े एकादशी करो, एकादशी जैसा दूसरा व्रत नहीं है। तो दोस्तों, ये थी एकादशी ब्रत कथा। आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप इसे लाइक करें, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। जय श्री कृष्ण।